स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई के एग्ज़ाम से जुड़ी एक अपडेट आ रही है जो कि आपका ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2022 में अगस्त में जो एग्ज़ाम होने वाला है आपके 2021-22 सेशन का, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे अपडेट है। ये 21-22 सेशन से यहाँ पे मतलब ये है कि 21-22 सेशन में जो 2020-22 सेशन का सेकेंड ईयर एग्ज़ाम है वो भी, दो जो हज़ार इक्कीस बाईस वन ईयर ट्रेड है वो, एंड 2021-23 के फर्स्ट ईयर, ये तीनों इसी सेशन के एग्जामिनेशन में आएंगे। तो 22 जून का ये लेटर है, इसी के बारे में पूरा डिटेल देखेंगे, क्या क्या सब्जेक्ट के आपके एग्जाम होंगे। डीजीटी ने बहुत सारे चेंजेज भी किए हैं और क्या होता है बहुत पहले जो लेटर्स आए थे उसमें और अभी में देखेंगे थोड़ा सा डिफरेंस भी है, इसीलिए आप तक हर अपडेट पहुंचना ज़रूरी होता है। नहीं तो कई बार क्या होता है पुराने लेटर्स कुछ कहते हैं और नए लेटर में कुछ और आ जाता है। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही इस वीडियो में बात करेंगे जो आपके एग्जाम होने वाले उसकी आप तैयारी कैसे कर सकते हैं जिससे कि आप बहुत अच्छा अपना रिजल्ट ले आ सकें। तो यहाँ पे एग्ज़ाम किनके किनके होंगे अगर इसको देखा जाए तो इसमें क्लियरली बोला गया सेकेंड ईयर 2020-22 सेशन, फर्स्ट ईयर 2021-23 session and one year trade and six month trade 2021-22 session. ठीक, वन ईयर ट्रेड से मीन्स है जैसे वेल्डर, प्लम्बर, आपका कोपा, ठीक है, ड्रेस मेकिंग, ये सारे वन ईयर के ट्रेड्स हैं। तो इनके एग्ज़ाम होने यहाँ पे, इसी के लिए यहाँ पे कुछ चीज़ें शेड्यूल की गई हैं। इसमें देखिए एक चीज़ पहले लिख दिया गया, as per the tentative examination schedule circulated earlier wide offer this, ठीक है, practical examination and CBT for the above session should be completed by thirtieth of August. तीस अगस्त तक सभी के एग्ज़ाम कंप्लीट करने हैं, उसी पे ये नोटिस है। अब इसमें आता है हॉल टिकट की एलिजिबिलिटी, तो उसके लिए 22 जून से 2 जुलाई तक का टाइम रखा गया है। ध्यान दीजिए, इस 22 जून से 2 जुलाई के पीरियड में आपको अपने आईटीआई से कांटेक्ट करना है, तभी आपका हॉल टिकट जनरेट होगा एंड आप प्रैक्टिकल और थ्योरी का एग्ज़ाम अपना दे पाएंगे। अब इसमें बात करें आईटीआई से क्या क्या काम होने, देखिए आपको सिर्फ आईटीआई में जाना ऐसा है कि अगर जैसे आप बहुत दिन से प्राइवेट आईटीआई कहीं पे एडमिशन लिए नहीं गए हैं क्लासेस, तो आपको वहाँ पे कांटेक्ट कर लेना है, जो भी फीस है उसको सबमिट कर देना है। वहाँ पे अटेंडेंस सबमिट होगी अस्सी परसेंट या उससे ज़्यादा होगी तभी आपका हॉल टिकट जनरेट होगा। आपका सेशनल मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स आप पाएंगे तभी आपका हॉल टिकट जनरेट होगा। एंड तीसरा क्राइटेरिया है आपका सीबीटी और प्रैक्टिकल की फ़ीस यस होगी तभी आपका हॉल टिकट आपके ट्रेनी प्रोफाइल से जनरेट हो पाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो गई। इसके बाद इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे trainee profile profile verification for hall ticket generation. इस बार क्या है, एक नया सिस्टम आया है। अभी तक आप सिर्फ ट्रेनी वेरिफिकेशन करते थे, इस बार एक नई फंक्शन मतलब फंक्शन उसमें ऐड किया गया है जिससे आप क्या करें, अपनी प्रोफाइल को हॉल टिकट जनरेट होने से पहले वेरीफाई कर लें। अगर आप उसमें सब कुछ जो भी आपका आता है सारी चीज़ों को वेरीफाई करके सबमिट कर देते हैं तो इसके बाद आपको ग्रीवेंस का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। जो चीज़ें, जो नाम, जो भी मिस्टेक हो आप अभी सही करवा लीजिए, अदरवाइज़ आपका जो आप सबमिट कर देंगे वही आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट में आएगा। फिर आने वाले टाइम में आपको प्रोफाइल करेक्शन में बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। फिर आता है सीबीटी एग्ज़ाम पैटर्न, जो तीसरा सबसे मेन मुद्दा है इसमें। सीबीटी एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, आपने पहले के वीडियोज़ में भी देखा होगा कि बोला गया था कि जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है उसको सिर्फ फॉर्मेटिव असेसमेंट के थ्रू लिया जाएगा एंड ईडी का जो है वो पेपर होगा। बट यहाँ पे ईडी का एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, ये तक ठीक है, लेकिन एम्प्लॉयबिलिटी स्किल को भी हटाया नहीं गया है। हमने कई वीडियोज़ में आपसे कहा था कि जो भी लेटर आ रहा है सब्जेक्ट आप सारे पढ़िएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन चाहे जैसा होगा आपको अगर सब्जेक्ट पढ़े रहेंगे तो वो आपके काम आने वाला है। अब देखिए यहाँ पे पैटर्न क्या होगा, तो पैटर्न की जो बात की जाए टोटल 75 क्वेश्चंस का आपका सिर्फ और सिर्फ एक पेपर होगा। टोटल नंबर होंगे 150, जिसमें ट्रेड थ्योरी होगी, Workshop Calculation एंड साइंस होगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग होगा और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल होगा। ट्रेड थ्योरी के टोटल 38 क्वेश्चन होंगे 76 मार्क्स का, इसके 6 क्वेश्चन होंगे, इसके भी 6 क्वेश्चन होंगे एंड एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के टोटल 25 क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, तो ये टोटल आप ऐड करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, 75 क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे Workshop Calculation में सिर्फ 6 क्वेश्चन आने वाले, ईडी में भी सिर्फ 6 क्वेश्चन आने वाले हैं, तो पूरे सिलेबस से 6 क्वेश्चन बहुत टफ नहीं आने वाले हैं। एंड आपको हम Workshop Calculation एम्प्लॉयबिलिटी स्किल हमने पूरा कराया हुआ है playlist में, आप वहाँ से जाके ज़रूर देखिएगा। अप्रॉक्स 20 ट्रेड का हमने ट्रेड थ्योरी भी कुछ क्वेश्चंस कराए हैं, कुछ अभी आपको रेगुलर बेसिस पे मिलने लगेंगे सभी ट्रेड के पार्ट वाइज, जिससे आप तैयारी कर पाएंगे। और इंजीनियरिंग ड्राइंग के भी फर्स्ट ईयर के क्वेश्चंस आ चुके हैं, सेकेंड ईयर भी जल्दी आपको मिल जाएगा। जो नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड होते हैं जैसे कोपा हो गया, ड्राफ्टमैन हो गया, fashion design technology, dress making, इन सब ट्रेड्स में क्या होगा, सिर्फ 50 क्वेश्चन आपके ट्रेड थ्योरी के होंगे और 25 क्वेश्चन होंगे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के। यहाँ पे क्योंकि आपका ईडी और मैथ यानी Workshop Calculation एंड साइंस नहीं रहेगा तो यहाँ पे क्वेश्चंस बढ़ा दिए गए हैं। क्वेश्चन आपके भी 75 ही रहेंगे, टोटल नंबर 150 ही रहेगा, क्वेश्चंस बढ़ जाएंगे। ठीक, सीबीटी फीस की बात करें तो उसका भी यहाँ पे गाइडलाइन दिया गया है। सीबीटी फीस कैंडिडेट नहीं जमा कर पाएंगे, सिर्फ आईटीआई या स्टेट डायरेक्टरेट ही उसको जमा कर पाएंगे। वो ऑनलाइन भी कर सकते हैं, बल्क पेमेंट वो डीडी के थ्रू भी कर सकते हैं। तो सीबीटी फीस आप लोग नहीं पे करेंगे, आप अपने आईटीआई में जमा कर देंगे। ठीक है, ये डेटा है जो मांगा गया CBT fees and eligibility create करने के बाद, इस पे सभी आईटीआई को देना होगा। सीबीटी फीस पेमेंट लिंक की बात करें तो 24 जून से लेकर 5 जुलाई तक ये लिंक ओपन रहेगी, जिस पे आईटीआई जाके अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो आप लोग अपने आईटीआई से कांटेक्ट करके अपनी फ़ीस पे कर दीजिए। आपका अगर सेशनल होता है सेशनल अपना दे लीजिए, जिससे कि आपकी सारी एलिजिबिलिटी क्रिएट हो जाए और आप आसानी से अपना एग्ज़ाम दे पाएँ। एक लेटर ये आपका हो गया। उम्मीद करते हैं यहाँ पे आपको सारी क्लियरिटी आ गई होगी।
इसी क्रम में आप देख सकते हैं यूपी का ये लेटर है, बट ये जो एनसीवीटी के एग्जाम होते हैं, सीबीटी एग्जाम होते हैं, ये सभी पूरे इंडिया के होते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, अखिल भारतीय व्यावसायिक परीक्षा है अगस्त 2022। तो इस लेटर में भी आप देख सकते हैं सभी प्रिंसिपल्स को यहाँ पे प्राइवेट एंड गवर्नमेंट आईटीआईज़ को बोला गया है कि ये जो एग्ज़ाम होने आपके अगस्त में, अगस्त 2022 में ख़त्म करने एग्ज़ाम करा के, अब अतः आपसे अनुरोध है कि उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने वाले प्रशिक्षार्थियों हेतु N C V T M I S portal पर जो भी अपेक्षित समस्त कार्रवाइयाँ उसको ससमय पूर्ण किया जाना सुनिश्चित कर लें तथा दिशा निर्देशों से प्रशिक्षार्थियों को भी अवगत कराने का कष्ट करें। तो देखिए, आपके कॉलेज में बताया जाए या ना बताया जाए, बट हम आपके लिए डेडिकेटेड रहते हैं कि आपको जो भी अपडेट आएगी, क्या शेड्यूल होगा, क्या आपके सिलेबस होंगे, क्या कैसे आपका एग्ज़ाम होगा, कब फीस जमा होगी, वो हम आपको ज़रूर प्रोवाइड करते रहते हैं, जिससे किसी भी एक कैंडिडेट का एटलीस्ट छूटने ना पाए। तो आप भी इसमें थोड़ा सहयोग कर सकते हैं, आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं जिससे वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अपने सभी ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं, जिससे आने वाले टाइम में जो स्टडी की वीडियोज आएंगी वो भी आपको मिलती रहेंगी। तो आपकी पढ़ाई भी अच्छी होगी, आपका एग्जाम भी अच्छा होगा, आगे आपके कैरियर में भी ग्रोथ आएगी। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you very much.